नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, UP लेखपाल की परीक्षा के लिए हमने कम्प्यूटर का जो mcqs वाली सीरीज़ शुरू की थी उसका जो भाग तीन है उसको आज हम कंप्लीट करेंगे। दोस्तों, कम्प्यूटर आपके लेखपाल की परीक्षा में पूछा जाएगा। आपका सिलेबस जो लेटेस्ट का जारी किया गया था उसमें जो है कम्प्यूटर से रिलेटेड जो है आपका सिलेबस दिया गया था, क्योंकि कम्प्यूटर का जो ज्ञान है, जो अभ्यर्थी आपकी लेखपाल की परीक्षा देने जाएंगे उनको कम्प्यूटर से संबंधित सामान्य ज्ञान की जानकारी थोड़ी बहुत होनी चाहिए। तो इसी कारण से ये जो सीरीज हमने शुरू की है, इसमें हमने ऑलरेडी दो वीडियोज़ को अपलोड कर दिया है। इसका जो तीसरा वीडियो है उसको आज हम शुरू करने जा रहे हैं। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो वीडियो है पार्ट थ्री कम्प्यूटर का, इसमें हमने कौन-कौन से इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार एग्जाम में रिपीटेड प्रश्न भी है। आ, आपको बताना है कि जो टिम बर्नर्स ली थे जिसके द्वारा डब्लू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किया गया था, इन्होंने वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किस वर्ष में किया था आपसे पूछा गया। इस प्रश्न से आपके तीन आंसर सॉल्व हो जाएंगे। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो आपके टिम बर्नर्स ली थे इन्होंने 1989 में कब, तो टिम बर्नर्स ली के द्वारा 1989 में जो है डब्लू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किया गया था। तो आपको इस, इस प्रश्न से तीन प्रश्नों की तैयारी हो जाएगी। सबसे पहले चीज़ आपको याद रखनी कि डब्लू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, तो टिम बर्नर्स ली के द्वारा किया गया था। किस वर्ष में किया गया था, तो 1989 में किया गया था। तो आप इसे याद देखिएगा। इसके अलावा जो टिम बर्नर्स ली थे इन्हीं के द्वारा ही H T M L, H T M L का भी विकास किया गया था। फैक्ट भी आपको याद रखना है, एच टी एम एल यानी कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इसका पूरा नाम होता है। इसे पूरा नाम भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो hyper text, hyper text markup language H T M L का पूरा नाम होता है। इसका जो विकास है यह भी 1990 में टिम बर्नर्स ली के द्वारा किया गया था, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब का इसका 1989 में किया गया था टिम बर्नर्स ली के द्वारा। ठीक इसके एक वर्ष बाद एच टी एम एल यानी कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का जो विकास 1990 में टिम बर्नर्स ली ने ही किया था। तो इस प्रकार से आपके तीन प्रश्न मैंने तैयार करवा दिए हैं। इन तीनों को आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जी यू आई का पूरा नाम आपसे पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। तो जी यू आई यानी कि इसका पूरा नाम आपसे पूछा गया है। तो जी यू आई का पूरा नाम है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। आप इसे याद रखिएगा, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस इसका पूरा नाम होता है। तो आप इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में यह रिपीटेड प्रश्न भी है, तो आप इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तथा जी यू आई यानी कि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के आधार पर जो पहला आपका पर्सनल कम्प्यूटर बनाया गया तो उसका नाम था एप्पल का लीजा, यानी कि एप्पल का जो लीजा कम्प्यूटर था यह इस टेक्निक पर आधारित पहला कम्प्यूटर था। जी यू आई युक्ति पर आधारित जो पहला कम्प्यूटर था पर्सनल कम्प्यूटर, इसका नाम था एप्पल का लीजा। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, यूनिवैक और इनिएक ये किस पीढ़ी के कम्प्यूटर का उदाहरण है, आपको बताना है।
तो आप ध्यान दीजिएगा, ये जो यूनिवैक और इनिएक कंप्यूटर है, ये प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर का एग्जाम्पल है, यानी कि ऑप्शन आपका ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। ये दोनों जो कंप्यूटर आपके सामने दिए गए नाम, ये प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर के एग्जाम्पल हैं, तो आप इसे याद रखिएगा। प्रथम पीढ़ी के जो आपके कंप्यूटर होते थे बहुत बड़े आकार के होते थे, यानी कि बृहद आकार के ये कंप्यूटर आपके हुआ करते थे, बृहद आकार के, तथा ये वैक्यूम ट्यूब यानी कि ये वैक्यूम ट्यूब पर आधारित ये आपके कंप्यूटर होते थे आपके प्रथम पीढ़ी के, भी आप याद रखिएगा, बृहद आकार के एवं वैक्यूम ट्यूब पर आधारित आपके ये सुपर मतलब कंप्यूटर हुआ करते थे प्रथम पीढ़ी के, तथा इनके दो एग्जाम्पल है यूनिवेक और इनिएक, ये आपके प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, निम्न में से कौन सी कंप्यूटर की भाषाएं आपसे पूछा गया है। तो इसमें से कंप्यूटर की जो भाषाएं हैं वो हैं बेसिक है, फोर्ट्रान है, फोर्ट्रान के अलावा आपका हो जाएगा और पी एल आई है, पी एल आई के अलावा आपका हो जाएगा एल्गोल है। ये सभी आपकी इंपॉर्टेंट जो है कंप्यूटर की भाषाएं हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। वहीं बेसिक का पूरा नाम क्या होता है आप नोट डाउन कर लीजिएगा। बेसिक जो एक कंप्यूटर की भाषा है, लैंग्वेज, इसका पूरा नाम होता है beginners all purpose symbolic instruction code, आप इसे याद रखिएगा। वहीं फोर्ट्रान का पूरा नाम क्या होता है, तो फार्म फार्मूला ट्रांसलेशन इसका पूरा नाम होता है। वहीं वहीं पी एल आई का पूरा नाम क्या होता है, तो पी एल आई का पूरा नाम होता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वर्जन वन। इसके अलावा एल्गोल का पूरा नाम होता है एल्गोरिदमिक लैंग्वेज। तो ये चारों के पूरा नाम आपको याद रखने हैं। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, जो पहला कंप्यूटर बनाया गया था किसके द्वारा बनाया गया था, आपसे पूछा गया, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो पहला कंप्यूटर किसने बनाया था, तो पहला कंप्यूटर जो है बनाया गया था अठारह सौ सैंतीस में और चार्ल्स बैबेज के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा, चार्ल्स बैबेज, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है, चार्ल्स बैबेज के द्वारा जो है पहला कंप्यूटर बनाया गया था अठारह सौ सैंतीस में। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसी कारण से जो चार्ल्स बैबेज उनको कंप्यूटर का जनक या पिता कहा जाता है। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था, आपसे पूछा गया है। तो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का जो आविष्कार था यह किया गया था किसके द्वारा, तो डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग ने जो है इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का सर्वप्रथम विकास किया था, तो आप इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तथा इस कंप्यूटर का नाम क्या था, तो इस कंप्यूटर का नाम था कोलोसस। क्या नाम था इस कंप्यूटर का नाम था आपका कोलो, सॉरी यहाँ पे होगा कालोसस। क्या था नाम था इस कंप्यूटर का, नाम था कालोसस। तो इसे भी आप याद रखिएगा, यह पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था जिसका आविष्कार किया गया था डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग के द्वारा। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। तथा ये किस देश के वैज्ञानिक थे, तो ये ब्रिटिश वैज्ञानिक थे। कहाँ के, तो ये ब्रिटिश वैज्ञानिक थे आपके डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और डिजिटल कंप्यूटर का सर्वप्रथम विकास कहाँ पर किया गया था, तो डिजिटल कंप्यूटर सर्वप्रथम विकसित किया गया था कहाँ पर, तो ब्रिटेन में। तो आप याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ब्रिटेन में जो है सर्वप्रथम डिजिटल कंप्यूटर का विकास किया गया था। आपका जो टू जी स्पेक्ट्रम होता है इसमें जी शब्द का मतलब आपसे पूछा गया है।
तो इसमें जी जो है, जी का मतलब क्या होता है, तो जी जो है किस शब्द को प्रदर्शित करता है, तो जी जो है आपका जनरेशन यानी कि पीढ़ी को प्रदर्शित करता है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो है सी बिल्कुल सही हो जाएगा, जनरेशन या इसको हिंदी में हम कहते हैं पीढ़ी, पीढ़ी को जो है प्रदर्शित करता है, जनरेशन को प्रदर्शित करता है टू जी में आपका जो जी वाला अक्षर होता है, तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न आप हमारा है, पेन ड्राइव क्या होती है आपसे पूछा गया है। तो यह एक द्वितीयक भंडारण का एग्जाम्पल आप इसे याद देखिएगा, यह एक हटाई जाने वाली द्वितीय भंडारण एकक है, तो आप इसे याद रखिएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, एक हटाई जाने वाली द्वितीय भंडारण एकक है आपकी पेन ड्राइव, तो आप इसे याद रखिएगा। इसके बाद माउस क्या है, मेमोरी है, सीपीयू है, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, आपको बताना माउस क्या है। तो माउस जो है एक इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल, आप इसे याद देखिएगा, इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल होता है आपका माउस, यानी कि ऑप्शन जो आपका है यहाँ पे सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है माउस। इनपुट और आउटपुट डिवाइस कौन-कौन से होते हैं आपको पता होना चाहिए, यहाँ से एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो अब माउस जो आपका है वह इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है। इसके अलावा अगला प्रश्न आप हमारा है, इनमें से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है आपसे पूछा, यानी कि आउटपुट इसमें से जो डिवाइस नहीं है उसको आपको चयन करना है। तो दिए गए ऑप्शंस में से आपका आउटपुट डिवाइस कौन सा नहीं है, तो हमने अभी इसके बारे में पढ़ा है, माउस जो है आपका यह इनपुट डिवाइस है, क्या है, तो यह एक इनपुट डिवाइस का एग्जांपल है। बाकी तीनों आपके क्या हो जाएंगे, मॉनिटर, प्रिंटर और प्लॉटर आपके आउटपुट डिवाइस है, परंतु माउस जो है आपका इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है। तो आप इसे याद देखिएगा, माउस आपका राइट आंसर हो जाएगा, यह आउटपुट डिवाइस नहीं है। और अगेन आपसे प्रश्न पूछा गया इसमें से कौन सा आपका आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो इसमें से आपका जो टच स्क्रीन है यह आउटपुट डिवाइस नहीं है। बाकी आपके जो तीनों ऑप्शन है प्लॉटर, मॉनिटर और प्रिंटर, ये सभी आपके क्या हैं, आउटपुट डिवाइस है, लेकिन आपका टच स्क्रीन जो है आउटपुट डिवाइस का एग्जाम्पल नहीं है। तो ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, टच स्क्रीन। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका क्या हो जाएगा, और निम्नलिखित में से किस समूह में केवल आउटपुट डिवाइस दिए गए हैं आपको बताना है। तो इसमें से केवल आउटपुट डिवाइस कौन सा दिया गया है, तो ऑप्शन जो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर। प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर, यानी कि ऑप्शन जो आपका सी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आउटपुट डिवाइस का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर जो है आपके आउटपुट डिवाइस हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। वहीं इनपुट डिवाइस कौन-कौन से होते हैं मैं आपको बता देता हूँ। आपका कीबोर्ड हो गया, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, इसके बाद आपका जॉयस्टिक हो गया, जॉयस्टिक जो होता है यह भी आपका एक इनपुट डिवाइस है। इसके अलावा आपका स्कैनर हो गया, स्कैनर भी आपका एक इनपुट डिवाइस है। इसके अलावा आपका लाइव लाइट पेन जो होता है, लाइट पेन जो होता है ये आपका इनपुट डिवाइस का एग्जांपल है। तो इनपुट डिवाइस को आपको याद रखना है कौन कौन से मैंने बताया आपको, keyboard, mouse, joystick, scanner, light pen, ये सभी आपके क्या हैं, ये सभी आपके इनपुट डिवाइस हैं। और मॉनिटर, प्रिंटर और प्लॉटर, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन सी वाला जो है प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर, ये सभी आपके आउटपुट डिवाइस के एग्जाम्पल हैं।
आजकल सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली आउटपुट डिवाइस का नाम इसमें से आपको बताना है। तो आजकल सबसे अधिक प्रयोग में लाई जाने वाली जो आउटपुट इनपुट डिवाइस, यहाँ पे आउटपुट नहीं इनपुट होना चाहिए था। तो आजकल प्रयोग में लाई जाने वाली सबसे जो अधिक इनपुट डिवाइस है वो कौन सी है? तो आजकल प्रयोग प्रयोग में लाई जाने वाली सबसे अधिक इनपुट डिवाइस आपकी है कीबोर्ड है और माउस हो, यानी कि दो आपके हो जाएंगे दिए गए ऑप्शन में से आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे कीबोर्ड और माउस दोनों ही हो जाएगा आपका राइट आंसर। तो इसमें से राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, कीबोर्ड और माउस दोनों ही आजकल सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाए जाते हैं। तो आप इसे याद देखिएगा, ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी और सी है दोनों बिल्कुल सही हो जाएगा। जो आउटपुट डिवाइस हैं इसमें से कीबोर्ड और माउस दोनों ही सबसे ज़्यादा उपयोग में लाए जाते हैं, तो आप इसे याद देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और कम्प्यूटर में प्रयुक्त होने वाला माउस की जो बॉडी लगभग 40 वर्ष पूर्व बनाई गई थी, तो सबसे पहले जो आपका माउस बनाया गया था यह किस चीज़ का बनाया गया था आपसे पूछा गया है। तो सबसे पहले जो माउस था आपका बनाया गया था लकड़ी का, तो आप इसे याद देखिएगा लकड़ी का सबसे पहले माउस बनाया गया था। तथा माउस का जो आविष्कार है सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था, तो डग एंजल बर्ट के द्वारा। तो आप याद देखिएगा अमेरिकी वैज्ञानिक थे एक डग एंजल बर्ट, इन्हीं के द्वारा 1968 में पहली बार जो माउस था वह पेश किया गया था। तो आप इसे याद देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद माउस को दो बार क्लिक करने पर सूचना कहाँ पर जाती है आपसे पूछा गया है। तो माउस को दो बार क्लिक करने पर जो सूचना है कहाँ पर चली जाती है, तो आप ध्यान दीजिएगा इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, माउस को दो बार क्लिक करने पर सूचना जो है सीपीयू के पास जाती है, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के पास जाती है। तो आप इसे याद देखिए, और कम्प्यूटर का जो दिमाग कहते हैं हम सीपीयू को, उसी के पास जो है सूचना पहुंचती है, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, सीपीयू। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, अपन अपने कीबोर्ड के केबल को आप कम्प्यूटर के किस भाग पर लगाते हैं आपसे पूछा गया है। इसी तरह के सामान्य जानकारी के कम्प्यूटर के प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, जो आपका सिलेबस में लिखा गया है कि सामान्य जानकारी कम्प्यूटर से जो रिलेटेड हो वो अभ्यर्थियों को आनी चाहिए। तो इसीलिए मैंने सामान्य दिनचर्या में जो जो चीज़ें आपसे कम्प्यूटर से में पूछी जा सकती हैं उन्हीं को मैंने इस वीडियो में सम्मिलित किया हुआ है। तो आपका जो कीबोर्ड का केबल होता है उसको हम कम्प्यूटर के किस पोर्ट पर लगाते हैं, तो यूएसबी पोर्ट जो होता है उस पर जो है लगाया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या सही हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा, यूएसबी पोर्ट पर जो है कीबोर्ड की केबल को लगाया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके बाद साधारण शब्दों में नेटवर्कों का नेटवर्क क्या कहलाता है, तो नेटवर्कों का नेटवर्क हम कहते हैं इंटरनेट को। आप याद रखिएगा इंटरनेट को जो है हम नेटवर्कों का नेटवर्क कहते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका सी जो है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, इंटरनेट को जो है आपका नेटवर्कों का नेटवर्क कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, निम्नलिखित में से सबसे धीमी इंटरनेट सेवा कौन सी आपसे पूछा गया है।
तो सबसे धीमी इंटरनेट सेवा इसमें से कौन सी है? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? डायल अप सर्विस, यानी कि सबसे धीमा जो इंटरनेट कनेक्शन है, इंटरनेट कनेक्शन सेवा है, वो कौन सी हो जाएगी? डायल अप सर्विस, यानी कि राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option C, dial up service. तो आप इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और प्रथम पृष्ठ जो सामान्यतः वेबसाइट पर आप देखते हैं वह क्या होता है? तो आप इसे आपको बताना ही नहीं, यानी कि प्रथम पृष्ठ जो वेबसाइट का होता है वह क्या होता है आपसे पूछा गया है। तो वेबसाइट का जो प्रथम पृष्ठ होता है उसको हम कहते हैं गृह पृष्ठ, यानी कि ऑप्शन जो आपका यहाँ पे ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। किसी भी वेबसाइट का जो प्रथम पेज होता है उसको हम होम पेज या गृह पृष्ठ कहते हैं, यानी कि इंग्लिश में इसको हम होम पेज भी कहते हैं। तो आप इसे याद रखिएगा, होम पेज इसका पहला पृष्ठ होता है, आप इसे याद रखिएगा। इसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पे हमारा क्या कह रहा है, और वेबसाइट खोलने के बाद वेब ब्राउजर द्वारा जो प्रदर्शित पहला पृष्ठ होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो वेबसाइट खोलने के बाद वेब ब्राउजर, ब्राउजर के द्वारा प्रदर्शित जो पहला पृष्ठ होता है उसको हम कहते हैं होम पेज, यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, होम पेज। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा जो है आप अपने ब्राउजर में, मतलब आप जो है निम्नलिखित में से किसे आप अपने ब्राउजर में सहेज कर किसी पसंदीदा वेबसाइट को जल्दी से एक्सेस कर सकते हैं, आपसे पूछा गया है। तो इसका सिंपल सा तरीका है बुकमार्क को। बुकमार्क आप अगर किसी भी वेबसाइट का कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं, तो आप उस वेबसाइट को जल्दी से जो है एक्सेस कर पाते हैं अपने कंप्यूटर में, अपने, अपने मोबाइल में। तो आप इसे याद रखिएगा, बुकमार्क आपका राइट आंसर हो जाएगा, बुकमार्क की सहायता से। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, बुकमार्क। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, इंटरनेट सिस्टम निम्नलिखित में से किस तकनीक का प्रयोग करता है? तो इंटरनेट सिस्टम निम्नलिखित में से किस तकनीक का प्रयोग करता है? तो ट्री टोपोलॉजी का प्रयोग करता है आपका इंटरनेट सिस्टम, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, ट्री टोपोलॉजी का प्रयोग करता है आपका इंटरनेट सिस्टम। तो आप इसे याद देखिएगा, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। और एम एस डॉस का सर्वप्रथम विमोचन किस वर्ष में किया गया था? तो एम एस डॉस जो होता है आपका एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ओ एस होता है। इसका जो है सर्वप्रथम विमोचन किया गया था अगस्त 1981 में। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, 1981, यानी कि अगस्त 1981 में एम एस डॉस जो कि एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसका विमोचन किया गया था अगस्त 1981 में। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, गूगल की जो मुफ्त वाईफाई सेवा है देने वाला पहला देश का रेलवे स्टेशन कौन सा था, आपसे पूछा गया है। तो गूगल की मुफ्त वाईफाई सेवा देने वाला पहला रेलवे स्टेशन आपका बना था, आ, क्या नाम था इसका? तो मुंबई सेंट्रल रेलवे। तो आप इसे याद रखिएगा, मुंबई सेंट्रल रेलवे जो है गूगल की मुफ्त पब्लिक वाईफाई सेवा प्रदान करने वाला पहला रेलवे स्टेशन बना था भारत का। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। कंप्यूटर व्यवस्था, आपको उस कंप्यूटर व्यवस्था का नाम बताना जो जोड़ती है तथा विभिन्न देशों में से सूचना संकलित कर सैटेलाइट के द्वारा विश्व में पहुंचाती है, उसे आप क्या कहते हैं?
तो इसको हम कहते हैं निकनेट। तो निकनेट क्या होता है? विश्व का सबसे बड़ा उपग्रह आधारित कंप्यूटर संचार नेटवर्क होता है। आप इसे याद देखिएगा, निकनेट जो होता है यह विश्व का सबसे बड़ा उपग्रह आधारित कंप्यूटर संचार नेटवर्क होता है। आप इसे याद रखिएगा, यह विश्व का सबसे बड़ा उपग्रह आधारित, किस पर आधारित है? जो उपग्रह आधारित कंप्यूटर संचार नेटवर्क होता है आपका निकनेट। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और भारत ने सुपर कंप्यूटर का परम का निर्माण कहाँ पर किया था? तो भारत का जो सुपर कंप्यूटर परम था इसका निर्माण कहाँ पर किया गया था? तो आप इसे याद रखिएगा, परम सुपर कंप्यूटर का जो निर्माण है किया गया था पुणे में, centre for development of advance computing, जिसको हम कहते हैं सी डैक, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में सी डैक के नाम से भी जानते हैं। तो सी डैक पुणे में जो है आपका सुपर कंप्यूटर परम विकसित किया गया था। तो आप इसे याद देखिएगा, ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। और भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक किसे हम कहते हैं, आपसे पूछा गया है। तो भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक हम कहते हैं विजय भाटकर को, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। भारतीय सुपर कंप्यूटर का जो जनक है यह विजय भाटकर को माना जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन आपका जो सी है इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा विजय भाटकर। इसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर आपसे पूछा गया है। तो इसमें से सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर कौन सा है इसमें से? तो आपका सुपर कंप्यूटर जो है, ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। सुपर कंप्यूटर सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा होता है, तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आप इसे याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। और सुपर कंप्यूटर के लिए जो है शब्द सीमा का परास कितना होता है आपसे, यानी कि शब्द लंबाई का परास आपसे पूछा गया सुपर कंप्यूटर के लिए कितना होता है। तो सुपर कंप्यूटर के लिए जो शब्द लंबाई का परास है वो कितना होता है, तो आप इसे ध्यान से याद कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यह आपका होता है चौंसठ बिट तक, आप इसे याद रखिएगा, चौंसठ बिट तक जो है सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई का परास होता है। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन जो आपका यहाँ पे 64 बिट का है, यानी कि ऑप्शन बी है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, आप इसे याद देखिएगा। वहीं आपका जो पर्सनल कंप्यूटर होता है, पर्सनल कंप्यूटर के लिए जो शब्द लंबाई का परास होता है वह 32 बिट तक होता है। कितना? तो पर्सनल कंप्यूटर के लिए 32 बिट और सुपर कंप्यूटर के लिए चौंसठ बिट। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, तो यह हमारा आज का लास्ट प्रश्न था। आज का हमारा जो तीसरा सीरीज था, तीसरा पार्ट था इंपॉर्टेंट mcqs के कंप्यूटर का, उसका तीसरा भाग हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। I hope यह सीरीज आपको पसंद आएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.